हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ छाया और मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बिना स्टफिंग किए, बिना किसी झंझट के बिल्कुल आसान तरीके से mooli ke parathe बनाएंगे। ये पराठे बहुत ही टेस्टी बनते हैं, इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने तीन छोटी साइज़ की मूली ली है। मूली को हमने अच्छे से धोकर लिया है। मूली को छीलकर बड़े होल वाले ग्रेटर की सहायता से हम ग्रेट कर लेंगे। तो मूली को हमने इस प्रकार से ग्रेटर की सहायता से ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप गेहूं का आटा, आधा कप मक्के का आटा। मक्के का आटा डालने से पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। अगर आपके पास मक्के का आटा नहीं है तो आप इसे स्किप कर दें, इसके बिना भी आप पराठे बना सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप बेसन, वन टीस्पून या स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, वन टीस्पून जीरा, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कसूरी मेथी, थ्री से फोर टेबल स्पून हरा धनिया, वन टीस्पून सौंफ, वन टीस्पून साबुत धनिया। दोनों को हल्का सा भूनकर दरदरा कूट कर लिया है। इससे पराठे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसे आप ज़रूर डालें। टू टेबल स्पून तेल डालेंगे। अब हम सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए आटा लगाएंगे। आटे में हमें केवल एक से दो चम्मच ही पानी लगेगा, क्योंकि मूली में काफ़ी मात्रा में पानी होता है और हमें आटा टाइट लगाना है। दो चम्मच पानी का यूज़ करते हुए हमने आटा तैयार कर लिया है। आटा हमने टाइट लगाया है। आटे पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे और अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट बाद आटा सेट हो गया है। अब हम हाथ पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे और आटे से मीडियम साइज़ की लोई बनाकर तैयार करेंगे। लोई बनाने के बाद अब हमने एक प्लेट में मक्के का आटा लिया है। लोई को मक्के के आटे से कोट कर लेंगे। आप चाहें तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। अब हम इसे रोटी से मोटा रखते हुए बेल लेंगे। बेलने के बाद कोई भी गोल ढक्कन से इसे काट लेंगे। ऐसा करने से सारे पराठे एक ही साइज़ के गोल गोल बनेंगे। इस प्रोसेस को आप स्किप भी कर सकते हैं। पराठा हमें ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, तो एक और पराठा बना लेंगे, उसके बाद हम इसे सेकेंगे।
तो एक और पराठा हमने बना लिया है, अब हम इसे सेकेंगे। पराठे को सेकने के लिए तवे को हमने गरम कर लिया है। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही पराठे को हमें दोनों साइड से अच्छे से सेकना है। थोड़ी देर बाद पराठे को पलटेंगे और इस पर तेल लगाएँगे। आप चाहें तो इस पर घी या बटर भी लगा सकते हैं। तो दोनों साइड से पराठे को हमें अच्छे से सेकना है। तो पराठा सिक कर तैयार है तो इसे अब हम निकाल लेंगे और इसी प्रकार से बाकी के पराठे को बनाकर तैयार कर लेंगे। सारे पराठे हमने बना लिए हैं, बहुत ही टेस्टी ये पराठे बनते हैं। मूली के बड़े बड़े लच्छे, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, मसालेदार ये पराठे बनकर तैयार होते हैं। इस तरह से आप एक बार mooli ke parathe ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.